Hello friends, welcome back my YouTube channel. Baby के नॉर्मल पोजीशन में आ जाने पर आपको कैसा महसूस होता है? जो नई माँ बनने वाली है उनको एकदम समझ में नहीं आता है। अगर बेबी ने head down position कर लिया है तो हम यहाँ पर इसी टॉपिक पर बात करेंगे, तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। अगर आप पहली बार बनने वाले हैं या दूसरी बार माँ बनने वाले हैं, लेकिन कुछ ऐसा रहता है कि baby head down position तो कर लेता है लेकिन कभी कभी अपना हमको महसूस नहीं हो पाता, इसलिए हम वीडियो के थ्रू आपको बताना चाह रहे हैं कि अगर बेबी ने head down position कर लिया है तो आपको कैसा महसूस हो सकता है। तो बच्चे का सिर pregnancy के किस सप्ताह में नीचे आता है? गर्भावस्था के चौंतीसवें और छत्तीसवें सप्ताह में बेबी अपना जो head down position करता है, यानी कि नीचे की तरफ डिलीवरी के लिए तैयार होता है, जन्म लेने के लिए, दुनिया में आने के लिए। लेकिन कुछ महिलाओं में ऐसा लेबर पेन के दौरान होता है, यानी कि कुछ महिलाओं को चौंतीसवें से छत्तीसवें सप्ताह के आसपास भी डिलीवरी हो सकती है, लेकिन कुछ महिलाओं को चौंतीसवें से लेकर चालीसवें वीक भी लग जाती है, यानी कि चौंतीस सप्ताह से लेकर चालीसवें सप्ताह के आसपास हो सकता है। अब आपको कैसा महसूस होगा? जब बच्चा अपना सर नीचे करता है तो उसका वजन महिला के मूत्राशय पर पड़ता है, इस वजह से महिला को बार बार बाथरूम जाना पड़ता है। बच्चे के नीचे खसक कर आने के कारण महिला को पेट के ऊपरी हिस्से और जो पीठ दर्द रहता है वो बहुत अधिक पेन होने लगता है। इसके साथ ही पूरा लोड आपके पैरों पे आने लगता है, यानी कि जो आपका पेट है वो लंबाई में हो गया है, पूरा नीचे की तरफ झुक गया है, तो आपके पैरों में स्वेलिंग यानी कि सूजन और ज़्यादा होगी। इसके साथ ही आपके जो पेट के निचले हिस्से में भी आपको दर्द हो सकता है, पीठ में दर्द हो सकता है और अब ब्रेस्ट आपके और ज़्यादा हेवी हो जाएंगे, उसमें से कोलोस्ट्रम का रिसाव होने लगेगा, यानी पानी जैसा बाहर निकल सकता है। बेबी के head down position करने में अब आपको सांस लेने में काफ़ी आसानी हो जाएगी। पेट के नीचे हिले निचले हिस्से में अब आपको ज़्यादा भारीपन महसूस हो सकता है। दबाव के कारण प्राइवेट पार्ट में कभी-कभी आपको दर्द हो सकता है, बैठने उठने में काफ़ी दिक्कत आएगी। तो ये कुछ ऐसे Symptoms हैं जिससे हम अनुमान लगा सकते हैं। आपको अनुमान लगाना है कि बेबी ने head down position कर ली है। अगर आपके साथ ऐसा सारे Symptoms होते हैं तो आप समझ सकते हैं कि बेबी ने अपना जो सर है वो बर्थ के लिए यानी कि normal delivery ke liye baby तैयार हो गया है। तो आपको कुछ कुछ ऐसी छोटी छोटी चीज़ें करनी है जिससे आपकी डिलीवरी बिना पेन के और कम से कम पेन के हो जाए और आसानी से हो जाए। तो आप यहाँ पर मैं आपको आगे बताऊँगी कि आपको क्या करना है। तो यहाँ पर कुछ ऐसे थे। अब हम यहाँ पर जानेंगे अगर आपका यानी कि आपका नाइन्थ मंथ पूरा हो चुका है या एक दो दिन ही बचे हैं उसमें normal delivery के होने के लिए, तो आपको कौन से Symptoms मिल सकते हैं जिससे आप आसानी से समझ सकते हैं कि अब हमारी डिलीवरी हो सकती है। यानी बेबी ने head down position तो कर ही लिया है, लेकिन कुछ ऐसे Symptoms भी होते हैं head down position करने के बाद जिसको आप समय पर समझ सकें और हॉस्पिटल आराम से जा सकें, ताकि आपकी normal delivery आसानी से और डॉक्टरों के बीच में सेफ्टी तरीके से हो जाए। तो पहला है पानी छूटना। अगर आपको हल्का वाइट डिस्चार्ज, चिपचिपा, गाढ़ा या पतला होता है तो आपकी डिलीवरी बहुत ही जल्दी होने वाली है। आपको ये गाढ़ा पतला दो या तीन दिन भी लग सकते हैं या एक ही दिन आपको बहुत अधिक आएगा।
अधिक आने के साथ साथ इसमें रेड ब्लीडिंग जैसा भी हो सकता है, हल्का गुलाबी भी हो सकता है, येलो भी हो सकता है। सब महिलाओं में अलग अलग होता है, किसी को येलो डार्क होता है, किसी को हल्का पिंक या किसी को गाढ़ा या किसी को एकदम पानी की थैली फटती है जब जाना है। तो देखिए, लेबर पेन एकदम अचानक शुरू नहीं होता है, आपको दो से तीन घंटे पहले ही इसका हल्का हल्का पचास से साठ सेकंड के लिए पीठ में दर्द हुआ या पीठ में अगर आपकी दर्द नहीं हुआ तो आपके पेट के निचले हिस्से प्राइवेट से पार्ट से थोड़ी ऊपर आपको बहुत तेज़ दर्द होगा। तो इससे आप समझ सकते हैं कि बेबी ने यानी कि head down position कर लिया है, अब हमारी दो से तीन घंटे में ही डिलीवरी हो जाएगी। अब आपको ये दर्द कैसे समझना है? ये दर्द जो नॉर्मली आपने कभी देखा होगा या खुद को हुआ होगा कि पीठ में, पेट में ऐसे दर्द होते हैं, ये वाला नहीं रहता, ये बहुत अधिक दर्द वाला रहता है, इससे आप सहन नहीं कर पाते हैं तो आपको ब्लीडिंग होती है या वाइट डिस्चार्ज होता है, येलो वाला डिस्चार्ज होता है, तो आप इसको अवॉइड ना करें, हॉस्पिटल जाए। इसके साथ ही बेबी हेड डाउन करने के बाद आपको बार बार पेशाब आना, क्योंकि इसमें भी देखा गया है बच्चे ने नीचे सिर कर लिया है, म्यूकस प्लग निकलना, गर्भाशय गिरवा से आपको म्यूकस प्लग निकल सकता है, कमर तेज़ दर्द होना, पानी की थैली फटना और पेट में आपको गर्म महसूस होना। और जो लेबर पेन रहता है वो चालीस से साठ सेकेंड के बीच में ही रहता है, ब्लीडिंग होना। तो आप लहसुन की कुछ कलियों को नाइन्थ मंथ लग चुका है तो चबाना शुरू कर दीजिए सुबह सुबह, इस गिरवा लचीली हो जाती है और नॉर्मल डिलीवरी के चांस ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ जाते हैं। सेकेंड है पाइनएप्पल। आप पाइनएप्पल का सेवन कुछ यानी कि ढाई सौ ग्राम या आधा किलो एक दिन में कर सकते हैं। जब आपका नाइन्थ मंथ पूरा ख़त्म हो जाता है उसके बाद आपको जो पाइनएप्पल रहता है उसको करना शुरू करना, क्योंकि इसमें कई एंजाइम पाए जाते हैं जो डिलीवरी के, नॉर्मल डिलीवरी के चांस ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ा देते हैं और आपकी जो गिरवा है वो लचीली हो जाती है और जो नॉर्मल डिलीवरी के चांस ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ जाते हैं। एंड ये थी इतनी इन्फॉर्मेशन। I hope आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए। अब अगर आपका लेबर पेन नहीं आता है या समय से नहीं आ पा रहा है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मैं अगली वीडियो इसी पर लाऊंगी, क्योंकि काफ़ी लोगों के कमेंट्स हैं, काफ़ी सब्सक्राइबर पूछते हैं कि समय आ गया है लेकिन बेबी ने head down position कर लिया है लेकिन अभी तक लेबर पेन नहीं आए, तो आपको क्या खाना चाहिए और आपका ध्यान कैसे रखना चाहिए। Thank you watching for this video.